साउथ अफ्रीका में अपनी पहली टेस्ट सीरीज जीत के लिए भारतीय टीम का इंतजार और लंबा हो चला है। सेंचुरियन में जीतने के बाद सभी भारतीय फैंस को यही उम्मीद थी कि टीम इंडिया अपने सबसे लकी मैदान वांडरर्स में जाकर इतिहास बना लेगा, लेकिन हुआ इसके ठीक उल्टा। साउथ अफ्रीका ने पहली बार जोहान्सबर्ग के मैदान पर भारत को हराकर सभी को हैरान कर दिया। और आज इस वीडियो में हम भारत के उसी हार का पोस्टमार्टम करेंगे और आपको बताने की कोशिश करेंगे कि आखिर सेंचुरियन में इतनी जबरदस्त जीत के बाद आखिर वो क्या वजह रही जिसके कारण भारतीय टीम ने पहली बार जोहान्सबर्ग के मैदान पर टेस्ट मैचों में हार का स्वाद चखा है। तो आइए जानते हैं जोहान्सबर्ग टेस्ट मैच हार के क्या रहे पांच मुख्य कारण। टीम इंडिया के लिए इस टेस्ट मैच की शुरुआत ही एक बुरी खबर के साथ हुई थी। भारतीय टीम के regular captain Virat Kohli match से ठीक पहले बैक स्पैज्म के कारण मुकाबले से बाहर हो गए और उनकी जगह kl राहुल को कप्तानी सौंप दी गई। और ये भारतीय टीम के लिए सबसे बड़ा झटका था, क्योंकि अगर पिछले पांच सालों में भारतीय टीम दुनिया की नंबर वन टेस्ट टीम रही है तो उसमें सबसे बड़ा हाथ विराट कोहली का रहा है। जिस तरह से विराट ने इन सालों में भारतीय टीम को लीड किया है वो किसी दूसरे खिलाड़ी के लिए इतना आसान नहीं है। जोहान्सबर्ग टेस्ट मैच में विराट कोहली बतौर कप्तान की कमी काफी खली, उनके अग्रेशन को टीम इंडिया ने इस मुकाबले में काफी मिस किया है। इसके अलावा जिस तरह से भारतीय टीम की बल्लेबाजी चल रही है वो अब चिंता का सबब बनते जा रहा है। पहले सेंचुरियन और फिर जोहान्सबर्ग में टीम इंडिया के बल्लेबाज गैर जिम्मेदाराना बल्लेबाजी करके टीम को let down किए हैं। दूसरे टेस्ट मैच की पहली पारी में सिर्फ kl राहुल और आर अश्विन के बल्ले से रन निकले थे। इसके अलावा बाकी सभी बल्लेबाज फ्लॉप साबित हुए और टीम इंडिया यहीं पर मुकाबले में काफी पिछड़ गई थी। पहली पारी में सिर्फ 202 रन बने थे। अगर भारतीय बल्लेबाज थोड़ी जिम्मेदारी लेकर खेलते और यही 202 अगर 302 का स्कोर होता तो शायद नतीजा कुछ और हो सकता था, क्योंकि पहली पारी में भारतीय टीम के कम स्कोर बनाने के बाद साउथ अफ्रीका ने 26 रनों की बढ़त हासिल कर ली थी और यही 26 रन अंत में टीम इंडिया को काफी खल गए। हार का तीसरा सबसे बड़ा कारण मुकाबले के दौरान मोहम्मद सिराज का चोटिल हो जाना रहा। आपको बता दें, मोहम्मद सिराज पहली पारी में गेंदबाजी करते वक्त अपनी हैमस्ट्रिंग खिंचवा बैठे थे, जिसके बाद उन्हें मैदान से बाहर जाना पड़ा था। हालांकि सिराज वापस गेंदबाजी के लिए तो आए, लेकिन सिराज उसी धार के साथ गेंदबाजी कराने में नाकाम रहे। अगर एक फिट मोहम्मद सिराज मुकाबले में गेंदबाजी करते तो साउथ अफ्रीका के बल्लेबाजों को काफी तंग कर सकते थे। इसके अलावा जोहान्सबर्ग में टीम के प्रमुख स्पिनर आर अश्विन ने काफी निराश किया। विदेशी परिस्थितियों में एक प्रमुख स्पिनर के रूप में भारतीय टीम में खेल रहे अश्विन से काफी उम्मीदें थी। जोहान्सबर्ग की पिच तीसरे दिन से घूमना शुरू हो गई थी। ऐसे में अश्विन अगर मुकाबले में और बेहतर गेंदबाजी करते तो शायद साउथ अफ्रीका के बल्लेबाजों को अश्विन को खेलना काफी मुश्किल होता और यहीं पर टीम इंडिया मुकाबले में दक्षिण अफ्रीका के ऊपर हावी हो सकती थी। और भारतीय टीम की हार की पांचवी और सबसे बड़ी वजह टीम इंडिया के दो सबसे सीनियर तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह और mohammed shami की गेंदबाजी भी बनी। जिस तरीके से सेंचुरियन में टीम इंडिया की बॉलिंग एक यूनिट की तरह खेली, जोहान्सबर्ग में वो चीज कहीं ना कहीं भारतीय गेंदबाजी में मिसिंग दिखी। पहली पारी में Shardulthakur ने एक अलोन वॉरियर की तरह सात विकेट झटके। इसके अलावा बुमराह, shami जैसे दिग्गज गेंदबाज इस मुकाबले में अपना ज्यादा योगदान नहीं दे सके। उन्होंने पिचेस में ठीक ठाक गेंदबाजी की, लेकिन अपनी काबिलियत के मुताबिक दोनों उस तरह का प्रदर्शन करने में नाकाम रहे।
जिसके लिए वे जाने जाते हैं। और शायद इसीलिए दूसरी पारी में जब Shardul thakur को विकेट नहीं मिला तो बाकी गेंदबाज दक्षिण अफ्रीका के बल्लेबाजों को ज्यादा तंग करने में नाकाम रहे और साउथ अफ्रीका ने मुकाबला चौथे दिन ही आठ विकेट से जीतकर सीरीज एक एक की बराबरी पर लाकर खड़ा किया है। और यहाँ से केपटाउन में खेला जाने वाला तीसरा टेस्ट मैच सीरीज डिसाइडर बन गया है। ऐसे में भारतीय टीम को जल्द से जल्द अपनी कमियों पर काम करके तीसरे मुकाबले के लिए खुद को तैयार कर लेना चाहिए और खास तौर से भारतीय बल्लेबाजों को अपनी जिम्मेदारी समझते हुए अब रन बनाने जरूरी हो गए हैं, क्योंकि हर बार आप सिर्फ गेंदबाजों के भरोसे ही नहीं रह सकते हैं, क्योंकि हर बार गेंदबाज हिट ही नहीं होंगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है। अगर टीम इंडिया को साउथ अफ्रीका में पहली बार सीरीज जीतकर इतिहास रचना है तो बल्लेबाजों का चलना काफी जरूरी रहेगा। तो दोस्तों, आपके हिसाब से क्या रहा भारतीय टीम के हार का सबसे बड़ा कारण? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और क्रिकेट से जुड़े ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे YouTube channel Cricket In India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।